जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है Suresh Gyan में। आप सब लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे, आपकी तैयारी ज़बरदस्त तरीके से चल रही होगी। आज की वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप अगर इस वीडियो के जितने भी क्वेश्चन हम लेकर आए, अगर एक क्वेश्चन आप बना ले जाते हैं तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। आपका किसी भी वजह से सिलेक्शन नहीं रुकेगा। बस मजबूती से तैयारी करनी है और ज़बरदस्त तरीके से पढ़ाई करनी है। जितने भी MCQs हैं ये सारे सॉल्व करने हैं। अगर आप सही कर ले जाते हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा और कॉन्फिडेंस भी डेवलप होगा। आज का हमारा पहला प्रश्न है, संसार का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो चार ऑप्शन है, Indonesia, B Japan, C Sri Lanka, D Australia. इस प्रश्न का अगर सही उत्तर देखा जाए तो ए इज राइट, यानी संसार का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? इंडोनेशिया है। इंडोनेशिया की राजधानी आपको याद रखनी है जकार्ता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, इंद्रधनुष के मध्य में रंग कौन सा होता है? चार ऑप्शन है, ए बैंगनी, बी लाल, सी हरा, डी नीला। इनमें से कौन सा ऑप्शन राइट है ये बताना है। तो देखिए, इंद्रधनुष के मध्य में कौन सा रंग होता है? तो वो होता है हरा। इस प्रश्न का जो उत्तर सी इज राइट, यानी हरा इंद्रधनुष के मध्य में होता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर तीसरा है कि एक राज्य का राज्यपाल अपने कृत्य के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? चार ऑप्शन है, ए मुख्यमंत्री, बी प्रधानमंत्री, सी राष्ट्रपति, डी मंत्रिमंडल। तो देखिए, राज्य अगर किसी राज्य का राज्यपाल है तो वो किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो वो राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो C is right. Next question की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कौन सूर्य की पराबैंगनी किरणों से पृथ्वी की रक्षा करती है? यानी जो सूर्य की किरणें, पराबैंगनी किरणें हैं, अल्ट्रावायलेट रेज हैं, वो पृथ्वी पर आने से रोकती हैं, तो वो कौन सी लेयर है? तो ए है ओजोन लेयर, बी है क्षोभ मंडल, सी है नाइट्रोजन, डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, पराबैंगनी किरणें जो हमारे लिए सबसे ज़्यादा हानिकारी हैं, इनको रोकने के लिए हमारे पृथ्वी वायुमंडल में एक लेयर है जिसका नाम है ओजोन लेयर। इस प्रश्न का जो उत्तर होगा ए इज राइट, यानी पराबैंगनी किरणें हमारी पृथ्वी को रक्षा करती हैं, पराबैंगनी किरणों से आने को रोकती हैं कौन सी लेयर? तो ओजोन लेयर है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है, कुष्ठ रोग बीमारी किसके संक्रमण के कारण होती है, होता है? तो देखिए कुष्ठ रोग है जो किसके संक्रमण के कारण होता है? ए विषाणु, बी जीवाणु, सी कवक, डी इनमें से कोई नहीं। तो चारों ऑप्शनों में से कोई एक राइट है, आपको सही उत्तर का चयन करना है। देखिए कुष्ठ रोग है एक बीमारी विषाणु के कारण होती है, यानी बैक्टीरिया के द्वारा फैलने वाला ये है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इस प्रश्न का जो उत्तर B is a right. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम का प्रतिपादन किसने किया था? यानी जो गुरुत्वाकर्षण बल है, जैसा कि हमने पढ़ा है, तो उसके प्रतिपादन सबसे पहले किसने किया था? A Newton, B James Watt, C Roentgen, D Maxwell. सही प्रश्न का उत्तर है तो ए, इस प्रश्न का उत्तर जो है ए इज़ राइट. न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण नियम दिया था, इसीलिए इस प्रश्न का ए उत्तर राइट है। देखिए जेम्स वाट ने भाप के इंजन का आविष्कार किया था, रॉन्टजन ने एक्सरे किरणों की खोज की थी, मैक्सवेल ने विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में बताया था। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो ए इज़ ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको वीडियो ये अच्छी लग रही हो तो वीडियो अच्छी लग रही हो तो चैनल को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए आपने बचपन में एक पेंसिल बहुत चलाई होगी, अगर उन पेंसिलों से संबंधित एक क्वेश्चन बना है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन हमारे लिए, आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए पेंसिल का सिक्का किसका बना होता है, यानी जो पेंसिल के अंदर सिक्का होता है वो किसका बना होता है? A carbon, B graphite, C लकड़ी का, डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए पेंसिल के अंदर जो काले रंग की एक लाइन वो होती है, तो स्लाइड होती है, उसे काहे की बनी होती है? वो ग्रेफाइट की बनी होती है। उसके ऊपर एक कवर चढ़ा होता है, वो होता है लकड़ी का। तो आपने पेंसिल तो देखी होगी, पेंसिल के अंदर जो काले रंग की पदार्थ होता है उसी को ग्रेफाइट कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रेफाइट कहते हैं। इसके ऊपर जो कवर लगा होता है वो लकड़ी का होता है और ग्रेफाइट कार्बन का अपरूप है। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? B is right. Next question की ओर बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि आप तैयारी बहुत मेहनत से कीजिए, क्योंकि आपके लिए ये सुनहरा अवसर है। और तैयारी एक बार कीजिए, अच्छी तरीके से कीजिए और पहली बार में सफलता हासिल कीजिए। इसीलिए हमारे चैनल पर जुड़ जाइए और हमारे चैनल पर जितनी भी इम्पोर्टेंट वीडियो आती है ये सारी प्रीवियस ईयर और किसी ना किसी कंपटीशन में आए हुए प्रश्न होते हैं। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जो विद्यार्थी अगर एमसीक्यू करता है और डेली एमसीक्यू के पाँच दस क्वेश्चन सोल्व करता है, उसका कॉन्फिडेंस डेवलप होगा और वो मेहनत से सफल नागरिक बन जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है, भारत में हिंदी के बाद सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है। यानी प्रश्न में पूछा है कि हिंदी के बाद दूसरी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? ए उर्दू, बी है बंगला, सी भोजपुरी, डी कन्नड़। यहाँ पर देखा जाए तो हिंदी के बाद बोली जाने वाली भाषा बी है, यानी बंगला दूसरी भाषा है जो सबसे ज़्यादा बोली जाती है। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर नौ है। इसमें पूछा गया है कि आदि मानव ने सबसे पहले क्या करना सीखा था? यानी जब आदि मानव थे, यानी मानव का जंगल में जन्म, जंगल में निवास करते थे, तो उस समय उन्होंने सबसे पहले क्या करना सीखा था? खेती करना सीखा था, आग जलाना सीखा था, पहिया चलाना सीखा था, इनमें से कोई नहीं। देखिए आदि मानव है, उसने सबसे पहले क्या सीखा था? तो आग जलाना सीखा था, यानी आग कह सकते हैं पाषाण काल में आग का आविष्कार हुआ था, यानी आग की खोज हुई थी। पत्थरों से पत्थर लड़ाए थे, वहाँ पर चिंगारियाँ लिखी, उन चिंगारियों का उपयोग कर लिया और फिर आग की खोज हो गई। पहले ये मनुष्य आदि मानव कच्चा मांस खाते थे, कंदमूल फल खाते थे। बाद में धीरे धीरे इन्हें जब आग का की जानकारी मिली, उसके बाद ये पकाकर भोजन खाने लगे। अगर पकाकर खाने लगे तो वह ज़्यादा स्वादिष्ट हुआ। स्वादिष्ट के लिए इसके अंदर और समझ बढ़ी, तो बाद में धीरे धीरे ये क्या होने गए, आत्मनिर्भर बनने लगे, खेती करने लगे, पहिए का आविष्कार कर लिया नवपाषाण काल में। और जो वर्तमान में मनुष्य है, कितना परिवर्तन हो गया है कि अपने सारे संसाधन उपलब्ध कर लिए हैं। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो बी इज राइट होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर दस है कि दक्षिण की गंगा भारत में किस नदी को कहा जाता है? यानी दक्षिण की गंगा यानी साउथ गंगा किसे कहा जाता है? A Kaveri, B Krishna, C Godavari, D Mahanadi.
देखिए दक्षिण भारत की गंगा यानी दक्षिण की गंगा कौन सी ये नदी है? तो वो है गोदावरी। गोदावरी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। अगर आपसे पूछा है गोदावरी दक्षिण भारत की गंगा है तो उत्तर भारत की जो गंगा है उसकी लंबाई कितनी है? 2525 मीटर किलोमीटर है। और जो वास्तविक गंगा है उसका उद्गम गंगोत्री हिमनद से हुआ है, ये भी आपको याद रखना है। ये प्रश्न जितने भी हैं वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसीलिए विद्यार्थी यानी मेरे प्रिय दोस्तों आपको ऐसे प्रश्न बनाने चाहिए और ऐसे प्रश्न हमेशा आपका साथ देंगे और आपके लिए पॉजिटिव नंबर लाने का चांस देंगे, जिससे कि आप एक प्रश्न एडवांस होंगे, यानी आम स्टूडेंट से एक क्वेश्चन ज़्यादा ही करेंगे या दो ज़्यादा करेंगे। अगर आपका सिलेक्शन एक एक पॉइंटों से हो जाता है, अगर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस हो, सिलेक्शन लेना है कैसे भी लेना है, हमें सफल बनना है, इसीलिए हमें तैयारी इतनी मजबूत करनी है, इतनी ज़बरदस्त तरीके से करनी है कि सिलेक्शन पहले ही प्रयास में हो जाए। इसके लिए हमें कंटिन्यू प्रॉपर एक बुक को फॉलो करना है और एमसीक्यू पर डे करने हैं। जितने भी ज़्यादा एमसीक्यू करेंगे उतना ही ज़्यादा सिलेक्शन मजबूत होगा। कॉन्फिडेंस डेवलप करने के लिए हमें एमसीक्यू सबसे ज़्यादा सोल्व करने होते हैं और previous year question, जैसा कि मैं हर वीडियो में यही बताता हूं कि जो बच्चा previous year question और एमसीक्यूज करता है उसका सिलेक्शन किसी भी वजह से नहीं रुक सकता, क्योंकि सबसे ज़्यादा पूछे गए प्रश्न होते हैं और सबसे ज़्यादा वही मजबूत होते हैं, क्योंकि हमारी यूपी बोर्ड जितने भी प्रश्न लाती है वो प्रीवियस ईयर ही होते हैं, ज़्यादातर रिपीटेड क्वेश्चन पूछती है। देखिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है सूरत अधिवेशन 1907 की अध्यक्षता किसने की थी? चार ऑप्शन है, Dadabhai Naoroji, B Rash Behari Bose, C Chittaranjan Das, D Lala Lajpat Rai. देखिए सूरत जो अधिवेशन हुआ था 1907 में, उस समय अध्यक्षता करने वाले कौन थे? तो ऑप्शन बी यानी राजा राम यानी रास बिहारी बोस थे। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? B is right. I hope आप यहाँ तक समझ चुके होंगे। अगर आप वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी पुस्तक हरिवंश राय बच्चन ने लिखी थी? यानी इस पुस्तक कौन सी पुस्तक है जो हरिवंश राय बच्चन ने लिखी थी? ए मधुशाला, बी पंचतंत्र, सी मेरा परिवार, डी कामायनी। कामायनी किसने लिखी थी? तो यहाँ पर बताना है कि हरिवंश राय बच्चन द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सी थी। ए ऑप्शन है मधुशाला। इस प्रश्न का जो उत्तर होगा मधुशाला राइट, यानी A is a right. Correct option क्या था? ए। देखिए पंचतंत्र की रचना किसने की थी? विष्णु शर्मा ने की थी। मेरा परिवार महादेवी वर्मा ने लिखी है। कामायनी जयशंकर प्रसाद जी ने लिखी है। I hope आप यहाँ चारों ऑप्शन भी कर सकते हैं इनके द्वारा। अगर आपको चार ऑप्शन है उनमें से अगर कोई एक राइट है तो वो कौन सा है? ए, यानी हरिवंश राय द्वारा लिखी गई पुस्तक मधुशाला है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? यानी जो शांति निकेतन है उसकी स्थापना किसने की थी? ए है महात्मा गांधी, बी है अरविंद घोष, सी है रविन्द्रनाथ टैगोर, डी मुंशी प्रेमचंद्र जी। तो इस प्रश्न का अगर सही उत्तर देखा जाए यानी करेक्ट आंसर कौन सा होगा? सी करेक्ट होगा। देखिए शांति निकेतन की स्थापना किसने की है? रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने की है। अभी विश्व धरोहर में भी इसका नाम आ गया है शांति निकेतन का, ये भी आपको याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सी विटामिन जल में घुलनशील होती है? यानी वह कौन सी विटामिन है जो जल में घुल जाती है? ए ऑप्शन में है बी और सी, बी ऑप्शन में विटामिन के, सी है विटामिन डी और डी ऑप्शन है विटामिन ए। यानी यहाँ पर आपको बताना है कि वह कौन सी विटामिन है जो जल में घुल जाती है, यानी जल में घुलनशील है। तो इस प्रश्न का अगर सही उत्तर देखा जाए, करेक्ट आंसर क्या होगा? ए इज राइट, यानी A is a correct answer है। कौन सा विटामिन आपसे पूछा है, कौन सी विटामिन जल में घुलनशील है, तो वह विटामिन बी और सी है। ये ऐसी विटामिन है जो जल में घुल जाती है, बाकी ये सारी विटामिन जितनी भी हैं ये क्या है, वसा में घुलनशील है। विटामिन डी तो हमें सूर्य से प्राप्त मिलती होती है, बाकी और ये सब वसा में घुलनशील है। बी अगर विटामिन के कितने फंक्शन होते हैं? सात फंक्शन होते हैं, B one, B two, B seven, B six, ऐसे बी ट्वेल्व। ये आपको याद रखने हैं। इनके विटामिन जितने भी हैं उनके रासायनिक नाम भी याद रखने हैं।
ये प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, रिपीटेड प्रश्न है और बहुत इजी है, बच्चे नहीं कर ले कर पाते हैं फिर भी, क्योंकि ये इतने इजी प्रश्न है। अगर थोड़ा सा आप अगर मिक्स कर गए, यानी थोड़ी सी इस लैंग्वेज को नहीं समझ पाए, तो आप समझ लीजिए अच्छा खासा प्रश्न गलत कर ले जाएंगे। इसीलिए आपको क्या है, MCQs सबसे ज़्यादा करने हैं और MCQs ही आपका सफल होने का मार्ग है, यानी आप सफलता MCQ के ही द्वारा कर सकते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा MCQs आते हैं और MCQs जो बच्चे नहीं करते हैं वो समझ लीजिए सबसे ज़्यादा अपनी परीक्षा के लिए निगेटिव हैं, और पॉजिटिव बढ़ने के लिए आपको MCQ सबसे ज़्यादा करने हैं। बुक एक प्रॉपर लीजिए, उसका बार-बार स्टडी कीजिए और साथ में जितने MCQs कर पाते हैं, क्योंकि देखिए MCQs ही आपको ये समझाएंगे कि आप कैसा क्वेश्चन करते हैं और कैसा एग्जामिनर पूछता है। तो उसके लिए सबसे ज़्यादा क्या होगा, आप एक बुक लीजिए और साथ में MCQs कीजिए। MCQs के लिए हमारी वीडियो देखिए और हमारी वीडियो में जितने भी इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं, इन्हें अगर जो प्रश्न आपको नहीं आते हैं उन्हें नोट कर लीजिए और जो प्रश्न आते हैं उसको आगे स्किप कर दीजिए और नेक्स्ट प्रश्न फिर देखिए। ऐसा करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आप कितने अच्छा कर रहे हैं, आपको कितनी और मेहनत की ज़रूरत है। अगर आपको मेहनत की ज़रूरत और है तो और थोड़ा मेहनत कीजिए। अभी दो घंटे स्टडी कर रहे हैं तो दो से तीन कर दीजिए, तीन अगर कर रहे हैं तो चार कर दीजिए, चार कर रहे हैं तो छः कर दीजिए। इस, इस तरीके से अगर आप तैयारी करेंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। सिलेक्शन तो रुकेगा नहीं, लेकिन आपको सबसे ज़्यादा क्या करना होगा, मेहनत करनी पड़ेगी। और मेहनत क्या होगी, एक दिन की नहीं कई दिनों तक करनी पड़ती है। इसीलिए सबसे ज़्यादा मेहनत से आप डटे रहिए और मेहनत लगन के साथ वीडियो को देखिए, डेडिकेट होकर देखिए। वीडियो में आपको जितने भी प्रश्न लाते हैं सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं और ये आए हुए प्रश्न हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, नेत्र का कौन सा अंग दान किया जाता है, यानी हमें बताना है प्रश्न में क्या है कि वह कौन सा भाग है जो आँख का दान कर सकते हैं। तो वो है ए ऑप्शन है आयरस, आयरस, बी है कॉर्निया, सी है दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको इस प्रश्न का सही उत्तर बताना है। इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा बी, यानी देखिए नेत्र का अंग सिर्फ हम क्या करते हैं, कॉर्निया को दान कर सकते हैं, आयरिस को दान नहीं करते हैं, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, बी इज राइट. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, किस भाषा को मुगल काल में राजकीय संरक्षण दिया गया था, यानी वह कौन सी भाषा है जो मुगल काल में राजकीय थी, यानी राष्ट्रीय थी, तो वह कौन सी है। ए है उर्दू, बी है फारसी, सी है दोनों, डी है इनमें से कोई नहीं।
तो आपको करेक्ट आंसर बताना है इनमें से कौन सा राइट है। तो देखिए, मुगल काल के समय अगर राष्ट्रीय भाषा थी तो वो कौन सी थी? फारसी थी। अधिकतर फारसी भाषाओं में क्या थी? पुस्तकों का अनुवाद किया गया था। आपको इस प्रश्न का उत्तर अगर दिया जाए तो बी इज़ ए करेक्ट, यानी राइट प्रश्न जो है आंसर वो क्या है? बी है। I hope आप समझ चुके होंगे। मुगल वंश का संस्थापक कौन है? बाबर है। ये आपको बताया था हमने कई बार, लेकिन याद रखना है बाबर के कितने पुत्र थे? पांच पुत्र थे, जिसका पहले पुत्र का नाम कामरान, अस्करी, हिंदाल, हुमायूं। I hope आप समझ चुके होंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये देखिए, विज्ञान का करंट बेस पर क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये भविष्य के बारे में जानकारी देता है। लिखा है निम्न में से निम्न में कौन भविष्य का ईंधन है, यानी फ्यूचर का फ्यूल है। तो ए है हाइड्रोजन, बी है ऑक्सीजन, सी है हीलियम, डी है कार्बन। इस प्रश्न का सही उत्तर बताइए क्या होगा। सही उत्तर इस प्रश्न का है ए, यानी हाइड्रोजन क्या है? भविष्य का ईंधन है। इसीलिए इस प्रश्न का जो उत्तर सही होगा वो ए होगा, यानी हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? एक। परमाणु भार भी एक होता है। हाइड्रोजन को संकेत क्या है से रिप्रेजेंट करते हैं? एच से। यहाँ पर ओ है, जो ओ है ऑक्सीजन, यानी ऑक्सीजन का अगर संकेत है ओ और इसका परमाणु भार कितना, परमाणु क्रमांक कितना होता है? छः और परमाणु भार होता है बारह। यहाँ पर हीलियम की बात की जाए, हीलियम का संकेत एच ई होता है, इसका परमाणु क्रमांक दो होता है, परमाणु भार चार होता है। अगर कार्बन की बात की जाए, इसका संकेत सी होता है। परमाणु क्रमांक की बात की जाए, यानी एटॉमिक नंबर की बात की जाए तो एटॉमिक नंबर छः होता है। अगर एटॉमिक मास की बात की जाए, यानी परमाणु भार की बात की जाए तो बारह होता है। आपको ये भी याद रखना है। प्रश्न कैसे भी घुमाकर पूछ सकता है, इसीलिए आपको विज्ञान के क्वेश्चन किसी भी तरीके से मिस नहीं करने हैं। अगर आप एक क्वेश्चन सभी बच्चों से ज़्यादा कर ले जाते हैं तो आपका एक रैंक ऊपर होगी। इसीलिए आपको मेहनत करनी है, लगन से पढ़ाई करनी है और डेडिकेट होकर पढ़ाई करनी है। स्टडी इतनी भयंकर तरीके से करनी है कि सफलता पहले ही प्रयास में होनी चाहिए। आपका नाम उसी लिस्ट में होना चाहिए जिसमें आप देख रहे हैं। ये आपका ही अपना ड्रीम है और आप अपने ड्रीम को अपने आप ही साकार कर सकते हैं। इसीलिए आपको मजबूत होकर तैयारी करनी पड़ेगी, डेडिकेट होकर तैयारी करनी पड़ेगी। रात दिन एक करना हो तो कर दीजिए, मेहनत के साथ लग जाइए और मेहनत एक दिन की नहीं, कई दिनों का तप क्या होती है, प्रयास होती है। इसीलिए मैं दोस्तों यही कहूँगा कि मेहनत कीजिए। जो बच्चे मेहनत करते हैं और जो मेहनत के साथ आगे बढ़ते हैं उसका कुछ आनंद ही कुछ अलग है। इसीलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न निम्न में कौन कार्बन का अपरूप नहीं है? यानी कार्बन का अपरूप नहीं है। तो चार ऑप्शन है, ए हीरा, बी है ग्रेफाइट, सी है कोलतार, डी है मोनोक्लाइनिक। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपको बता दें, देखिए हीरा, ग्रेफाइट और कोलतार ये सब कार्बन के अपरूप हैं, जबकि मोनोक्लाइनिक क्या है, फास्फोरस का अपरूप है। फास्फोरस का अगर आपको अपरूप पूछना जाए, पूछे एग्जामिनर तो बताएंगे मोनोक्लाइनिक। अगर हीरा, ग्रेफाइट और कोलतार ये किसके अपरूप हैं, कार्बन के अपरूप हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा, डी होगा, क्योंकि उसने पूछा है कि कार्बन का अपरूप नहीं है, तो कार्बन का अपरूप मोनोक्लाइनिक नहीं है, ये किसका अपरूप है, तो फास्फोरस का अपरूप है। I hope आप यहाँ तक समझ चुके होंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा अम्ल दूध में नहीं पाया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल दूध में पाया जाता है? यानी आपको बताना है दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है, यानी एसिड पाया जाता है। A lactic acid, B uric acid, C tartaric acid, D इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का करेक्ट आंसर है वो ए इज़ ए राइट, यानी लैक्टिक एसिड दूध में पाया जाता है। अगर यूरिक एसिड की बात की जाए ये मूत्र में पाया जाता है, यानी यूरिन में पाया जाता है। अगर आपसे पूछा है टार्टेरिक एसिड किस में पाया जाता है, इमली और अचार में पाया जाता है, यानी खट्टे पदार्थों में पाया जाता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, निम इंसुलिन का निर्माण शरीर के किस भाग में होता है? ए अग्नाशय, बी यकृत, सी छोटी आंत, डी हृदय में। यानी इंसुलिन है वो कहाँ पर उसका निर्माण होता है ये पूछा है, शरीर के किस भाग में होता है। चार ऑप्शन में से कोई एक राइट है, सही आंसर का चयन कीजिए। तो देखिए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है, अग्नाशय है। देखिए इंसुलिन का निर्माण कहाँ होता है, अग्नाशय में होता है। I hope आप समझ चुके होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, एक शाकाहारी को शरीर के लिए आवश्यक फास्फोरस कहाँ से प्राप्त होता है? ए दूध, बी चीनी, सी दाल, सी सरसों, डी सरसों के साग से। देखिए एक जो शाकाहारी है, नॉन वेज यानी पूर्ण रूप से शाकाहारी है, उसे फास्फोरस की अगर ज़रूरत पड़ती है तो वो कहाँ से प्राप्त होती है? वो दूध से प्राप्त होती है। इसीलिए इस प्रश्न का जो उत्तर होगा ए राइट होगा, यानी करेक्ट आंसर क्या होगा? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयस्क मानव शरीर में रुधिर का, रुधिर की रचना कहाँ से होती है? ए अस्थिमज्जा, बी आंत, सी यकृत, डी इनमें से कोई नहीं। ये प्रश्न साइंस के हैं और ये साइंस के इतने ज़बरदस्त अच्छे क्वेश्चन हैं कि आपको ऐसे क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलते हैं। अगर आप ऐसे क्वेश्चन सोल्व कर ले जाते हैं तो आपका सिलेक्शन किसी भी वजह से नहीं रुकेगा। आपको अपने आप में कॉन्फिडेंस लाना है और मेहनत के साथ तैयारी करनी है। इस प्रश्न का अगर सही उत्तर देखा जाए तो क्या होगा? ए इज़ ए राइट, यानी एक वयस्क मानव शरीर में रुधिर की रचना कहाँ होती है? तो अस्थिमज्जा में होती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा रोग वायरस से नहीं फैलता? यानी आपको बताना है कि वह कौन सा रोग है जो वायरस द्वारा नहीं फैलता है, बाकी सभी के द्वारा फैल सकता है। तो ए है चेचक, बी है रेबीज, डी सी है जुकाम, डी है क्षय रोग। इस प्रश्न का सही उत्तर वो क्या होगा? डी इज़ ए राइट, यानी वायरस के द्वारा क्षय रोग नहीं होता है। क्षय रोग किसके द्वारा होता है? तो बैक्टीरिया द्वारा होता है, जीवाणु द्वारा फैलता है। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? डी होगा। बाकी ये तीनों जो रोग हैं वो किसके द्वारा फैलते हैं? विषाणु के द्वारा फैलते हैं। चेचक देखिए दो प्रकार की होती है, एक छोटी माता जिसे कहते हैं छोटी माता, दूसरी होती है बड़ी माता, यानी छोटी माता को वेरिओला और दूसरी माता को, छोटी माता को वेरिसोला कहते हैं। और रेबीज का अगर आपसे पूछा है रेबीज किसके द्वारा फैलती है, तो रेबडो वायरस से फैलती है। जुकाम भी एक वायरस के द्वारा फैलने वाला रोग है। अगर इस प्रश्न में रोग वायरस से नहीं होता है वो बताना है, तो वह रोग कौन सा है? क्षय रोग है। क्षय रोग बैक्टीरिया द्वारा होता है। क्षय रोग को टीबी कहते हैं, यानी ट्यूबर बैक्टीरियम क्लोलिस कहते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है बीसीसीसी बीसीजी का टीका किस रोग के प्रतिरोध के लिए लगाया जाता है?
ए क्षय रोग के लिए, बी जुकाम, सी इन्फ्लुएंजा, डी कुष्ठ रोग। देखिए बीसीजी का टीका क्षय रोग के लिए अगर लगाया जाता है, यानी टीबी के लिए लगाया जाता है। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ए इज राइट. देखिए यहाँ पर जो जुकाम अभी हमने बताया था ये वायरस द्वारा फैलता है, इन्फ्लुएंजा भी वायरस द्वारा, कुष्ठ रोग अभी हमने बताया ये बैक्टीरिया द्वारा फैलता है। देखिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो आपको अगर अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे कुछ नए और अच्छे खास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। आज के लिए इतना ही, जय हिंद, नमस्कार।